नमस्कार, मैं हूं निकिता रघुवंशी और स्वागत है आपका MP News के इस खास कार्यक्रम में, जिसमें आज हम आपको जानकारी देने वाले हैं कि मध्य प्रदेश में कांग्रेस और भाजपा के लिए एक और पार्टी जो है वो मुश्किलें खड़ी करने वाली है, क्योंकि आरटीआई एक्टिविस्ट डॉक्टर आनंद राय ने तेलंगाना के मुख्यमंत्री केसीआर की पार्टी बीआरएस का दामन थाम लिया है। तो डॉक्टर आनंद राय का क्या इतना बड़ा कद है कि वो एमपी की सियासत में अपनी जमीन तलाश रहे हैं? जानते हैं हमारे सहयोगी सुनील से। सुनील, बताएं क्या है पूरी इनकी रणनीति?
ये मध्य प्रदेश की राजनीति में एक और नेता उभरता हुआ दिखाई दे रहा है। बात करें इस नेता की, यह डॉक्टर आनंद राय, जो कि आरटीआई एक्टिविस्ट है और यह खुद पेशे से एमबीबीएस डॉक्टर भी हैं। तो बात करें इनकी, तो इनका जन्म जो था एक छोटे से परिवार में हरदा से हुआ था और हरदा के बाद इन्होंने इंदौर के एमजीएम मेडिकल जो कॉलेज है वहां से एमबीबीएस किया था।
जी। जी बिल्कुल। जी।
तो इसी दौरान उन्होंने देखा कि कई जो मामले हैं उनमें जो भर्तियां हैं तो उनमें उन्हें घोटाले देखे, तो इसको लेकर वो एक विसल ब्लोअर की भूमिका में आ गए और उसके बाद उन्होंने जो व्यापम घोटाला है वह उनके माध्यम से ही खुलता दिखाई दिया।
जी।
तो हम देखें जिस तरह से डीमेट घोटाला है और ड्रग ट्रायल का जो मामला था वह उसके पीछे भी डॉक्टर आनंद राय थे और उन्होंने ही इसी सारे मामले का खुलासा किया था।
जी।
तो बात करें वर्तमान परिस्थिति की, तो वर्तमान परिस्थिति में वह बीआरएस का दामन थाम चुके हैं और इसी तरह से जो तेलंगाना के मुख्यमंत्री केसीआर, उन्होंने मध्य प्रदेश के लिए उनको चुना है। तो बात करें इसी तरह से फिर से डॉक्टर आनंद राय की, तो डॉक्टर आनंद राय को अभी हमने जिस तरह देखा कि वह जयस के साथ काम करते हुए दिखाई दे रहे थे, तो जयस के साथ उन्होंने किला लड़ाया और आदिवासी क्षेत्रों में काफी कुछ काम किया।
जी। जी।
इसी का नतीजा रहा कि उनको जब ड्यूटी पर नहीं जा पाते थे तो सरकार ने उन्हें बर्खास्त कर दिया। इसी तरह से कुछ दिन पहले हमने देखा जो सांसद है jhabua के गुमान सिंह डामोर, उनका रास्ता रोकने के मामले में उनको दो महीने जेल में रहना पड़ा था और उसके बाद वो जेल से बाहर आए थे तो काफ़ी उनकी पीड़ा देखने को मिली थी।
जी।
लेकिन इसी तरह से हम देखा जो उनका शुरुआती दौर था उस समय वह आरएसएस के साथ थे। फिर कुछ समय कहा जा रहा था कि वह दिग्विजय सिंह के जो वरदहस्त थे उसके अंडर में काम कर रहे हैं, लेकिन हमने जिस तरह देखा वर्तमान परिस्थितियों में वह तेलंगाना के जो मुख्यमंत्री केसीआर है उनकी पार्टी बीआरएस से जुड़ चुके हैं और वह अब की बार मध्य प्रदेश के चुनाव में किला लड़ाने को तैयार है।
जी। जी।
जी
जी, जैसा कि आपने बताया कि तेलंगाना के मुख्यमंत्री जो है केसीआर, उनकी छवि काफ़ी साफ सुथरी मानी जाती है और अब आनंद राय को भी उनका साथ मिल गया है, आनंद राय भी उनसे जुड़ चुके हैं। तो आपको क्या लगता है कि उनकी पार्टी के वचन पत्र में किन-किन मुद्दों को शामिल किया जाएगा?
ये सबसे बड़ी बात डॉक्टर आनंद राय वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म और वह व्यक्तिगत रूप से भी कहते रहे कि जो मध्य प्रदेश है उसकी राजनीति में वह आदिवासी मुख्यमंत्री देखना चाहते हैं। तो इस तरह से हम देखते हैं पिछले दिनों हमने कुछ समय देखा जो भोपाल में एक बड़ा आंदोलन हुआ था, उसमें भीम आर्मी के साथ और ओबीसी महासभा के साथ डॉक्टर आनंद राय दिखाई दिए थे। तो मध्य प्रदेश की राजनीति में हमको फिर से देखने को मिलेगा जो ये वर्ग है ओबीसी एससी एसटी जो वर्ग है उसके जो मुद्दे हैं उसको लेकर बीआरएस आगे बढ़ती हुई दिखाई जा सकती है। बात करें महंगाई की, इस तरह जमीनी स्तर पर जो इनके मुद्दे हैं, जिस तरह से हमने देखा कि जो आदिवासी इलाके हैं वहाँ पर शिक्षा का स्तर काफ़ी गिरा हुआ है, तो उसको लेकर भी जो बीआरएस है वह मोर्चा खोल सकती है और अपने वचन पत्र में ये सारे मुद्दे शामिल कर सकती है।
जी।
पेसा एक्ट की बात करें तो पेसा एक्ट को लेकर समय समय पर डॉक्टर आनंद राय सवाल उठाते रहे कि इनको जिस तरह से लागू करना चाहिए था उस तरह से नहीं किया गया।
जी।
तो इसको लेकर हम देखेंगे जो बीआरएस आगामी समय में मध्य प्रदेश में चुनाव लड़ती है तो ये जो वर्ग है निचला वर्ग, इसको लेकर वह मुद्दे अपने वचन पत्र में शामिल कर सकती है। और इसमें सबसे मुख्य मुद्दा होगा आदिवासी जो वर्ग है उससे उससे मुख्यमंत्री बनाने का।
जी।
जी
और क्या लगता है आपको कि बीआरएस का इस बार चुनाव में उतरना और आनंद राय के के थ्रू उतरना, मतलब कि आनंद राय के जरिए आनंद राय अगर एक बड़े नेता के उभर के उभर के उसके रूप में सामने आते हैं अगर आने वाले समय में, तो क्या लगता है आपको कि कांग्रेस और बीजेपी दोनों ही पार्टियों का इस बार बीआरएस के चुनाव लड़ने से गणित बिगड़ सकता है मध्य प्रदेश में?
जी जी बिल्कुल बिगड़ सकता है। बात करें मध्य प्रदेश के जो आरक्षित सीटें हैं तो उसमें सैंतालीस जो सीटें हैं वह एसटी वर्ग के लिए आरक्षित है और पैंतीस सीटें अनुसूचित जाति वर्ग के लिए आरक्षित है। तो बात करें 230 की विधानसभा में यह सारा आंकड़ा बयासी सीटों पर जाकर टिक जाता है, तो ये एक बड़ा आंकड़ा है। और इसको लेकर कहा जाता है जिस तरह जयस में डॉक्टर आनंद राय ने काम किया और आदिवासी वर्ग के साथ काम किया, तो वो सैंतालीस सीटों पर कह सकते हैं कि वहां पर अपना उम्मीदवार जरूर उतारेंगे और जो जयस का नेटवर्क है उसको यूज करते हुए दिखाई देंगे।
जी। जी।
तो बात करें अन्य सीटों की, तो जिस तरह भीम आर्मी के साथ हमने उसको उनको देखा कि चंद्रशेखर रावण को वो हमेशा करीबी रहे, तो इस तरह से जो जो एससी वर्ग की जो सीटें हैं उस पर भी वह बीआरएस के साथ या भीम आर्मी के साथ मिलकर अपने प्रत्याशी उतार सकते हैं।
जी।
तो इसी तरह से हमने देखा ओबीसी महासभा, जहां जहां ओबीसी वोट बैंक है वहां पर भी हम देख सकते हैं, वहां भी बीआरएस अपने प्रत्याशी उतार सकती है। तो इस सारी कवायदों में हम देखेंगे कि कांग्रेस और बीजेपी की जो रणनीति है उसको बदलना पड़ेगा और उसको विचार करना पड़ेगा, जिस तरह से बीआरएस क्या मुश्किल खड़ी करने के लिए तैयार दिखाई दे रही है।
जी।
जी।
तो देखा आपने किस तरीके से मध्य प्रदेश में दो बड़ी पार्टियां कांग्रेस और बीजेपी दोनों ही आमने सामने हैं, दोनों ही अलग-अलग स्तर पर अलग-अलग रणनीतियां बना रही है आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर। लेकिन अब डॉक्टर आनंद राय के बीआरएस में शामिल होने से और बीआरएस के मध्य प्रदेश में चुनाव लड़ने से दोनों ही पार्टी को कहीं ना कहीं खतरा बताया जा रहा है। तो आगे क्या होने वाला है, क्या बीजेपी का गणित बिगड़ेगा, क्या कांग्रेस का गणित बिगड़ेगा, क्या बीआरएस खुद को मध्य प्रदेश की धरती पर खुद को साबित कर पाएगी, ये तो आने वाले वक्त में ही मालूम पड़ पाएगा। लेकिन ऐसी ही राजनीतिक मुद्दों से और इसी राजनीतिक मुद्दों की जानकारियों को हम आपको MP News पे अपडेट कराते रहेंगे, इसलिए आप देखते रहिए MP News.
एमपी की नब्ज, एमपी का हाल, मध्य प्रदेश की हर खबर MP News TV के साथ। लगातार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel MP news TV. Latest updates के लिए बेल आइकन दबाना जरा भी ना भूलें।